केंट थाने की पुलिस ने एम्स में नौकरे दिलाने के नाम पर कूट रसित नियुक्ति पत्र दे कर पैसा हडपने के आरोप में एक वांगशित अभ्युक्त को गिरिफतार किया है जिसके संबंद में केंट थाना प्रभारी सशी भूशन राय ने बताया कि मुक्पिर की सूशना परेक अभ्युक्त को गिरिफतार किया गया है जिसकी पहचान प्रमोद कुमार पुत्र हरी चंडर निवासी सिहटी कर थाना बखीरा जनपत संद कभी नगर के रूप में हुई है कैंट थाना प्रभारी ने बताया कि वादी मुकदमा कनही प्रशाद से एम्स कुरकपूर में नौकरे दिलाने के नाम पर 17,65,000 रुपे लेकर कूट रचित न्युक्ती पत्र दीकर पैसा हरपने वाले अभ्युक्ते प्रमोद कुमार को ग्रिफतार किया गया है तथा अभ्युक्ते ने पूच्टार्श में बताया है कि मैं पहले एक डिजिटल ऑनलाइन सेंटर में काम करता था जिसके मालेक तथा उसके दो पार्टनर ने मुझसे कहा कि कोई ग्राहक ढूंड कर लाओ जो हम लोगों को रुपेया दे सके हम लोग ऐसे एम्स का फरजी न्युक्ती पत्र दीकर पैसा हरप लेंगे जिनके साथ मिलकर मैंने कनही परसास से 17,65,000 रुपे लिया था जिसको जेल भीज दिया गया गृफतार करने वाले पुलिस टीम में कैन थाना प्रभारी ससी भूशन राय महिला उपनरिक्षक दीप मंजरी पांडे उपनरिक्षक आचितूस राय कॉंस्टेबल विजे शुकला संदीप सुरीश यादो शामिल रहे कर दो